Hey guys, welcome back to this another new video और मैं हूं सुशांत, आपको हमारे चैनल पे स्वागत है दोस्तों। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इगुआना के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों इगुआना एक बहुत ही अच्छा पेट होता है, एग्जॉटिक पेट्स में ये जाता है दोस्तों। और इनके बारे में आज हम फुल डिटेल्स में हम बात करेंगे कि इगुआना क्या होता है और इनके डाइट क्या है और ये कहाँ से पाए जाते हैं, ठीक है। तो फुल डिटेल्स में हम बात करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा और पूरा ही वीडियो को देखिएगा, क्योंकि आज हम मैं इगुआना के बारे में पूरा ही डिटेल्स में बताऊंगा, फुल डिटेल्स अबाउट मैं इगुआना के बारे में बताऊंगा। तो दोस्तों बने रहिए इस वीडियो पे। अगर चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास वाले जो घंटी का आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जो भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपके नोटिफिकेशन में ज़रूर शो करें। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहले तो आप ये देख लीजिए, ये मेरे हाथ में एक बेबी इगुआना है, ठीक है। ये है दोस्तों ग्रीन पाइड इगुआना, मतलब कि रेड और ग्रीन का ये पाइड है दोस्तों। ये एक छोटा बेबी है, ठीक है, आप देखिए। और ये लिजार्ड स्पेसीज में जाता है दोस्तों। और दोस्तों मैं बताऊं इसको, इस इनके नाम जो है कॉमन नेम है इगुआना, और इनका जो साइंटिफिक नेम है दोस्तों, इनको साइंटिफिक नेम iguana iguana इनका साइंटिफिक नेम है। और दोस्तों ये रेप्टाइल स्पीसीज में जाता है, ठीक है। और ये इनके जो डाइट होता है मैक्सिमम ये हर्बीवोरस होता है, यानी कि वेजिटेरियन होता है। और दोस्तों चलिए हम इनके मैक्सिमम साइज़ के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों ये मैक्सिमम ये छः से सात फीट तक जा सकते हैं, ठीक है। साढ़े छः से आ, सात फीट तक ये लंबा हो सकते हैं। तो इनके जो वेट होता है वो 11 पाउंड होता है, यानी कि केजी में अगर आप हम हिसाब करें तो इनके वेट तकरीबन आसपास पाँच केजी तक हो जाते हैं। ये इस तरह के वेट गेन कर लेते हैं। अमेरिका में पाए जाते हैं और ये अमेरिका का मोस्ट लार्जेस्ट लिजार्ड होते हैं। और अमेरिका में जो लिजार्ड मिलते हैं वो उनमें से वो लार्जेस्ट इगुआना होता है, इगुआना ही वो लार्जेस्ट लिजार्ड होता है। और ये दोस्तों अमेरिका के रेन फॉरेस्ट में ज़्यादातर पाए जाते हैं। नॉर्थ अमेरिका, सेंट्रल अमेरिका और कैरिबियन आइलैंड एक होता है, वहाँ पे ये ज़्यादातर पाए जाते हैं। और दोस्तों ये साउदर्न ब्राज़ील में आ, मिलते हैं। और दोस्तों नेक्स्ट हम चलिए हम बात करते हैं इनके बिहेवियर को। ये दोस्तों ज़्यादातर ये मैक्सिमम दिन के टाइम ये ज़्यादातर एक्टिव रहते हैं और ये पेड़ पौधे में घूमते रहते हैं और पेड़ में से वो पत्ता और फ्लावर्स और फ्रूट्स वगैरह ये कलेक्ट करते करके ये खाता रहते हैं दिन भर। और दोस्तों ये ज़्यादातर पानी के आसपास ही मिलते हैं, यानी कि जहाँ पे पानी का स्रोत होता है वो ज़्यादातर वहीं पे मिलते हैं। और ये दोस्तों बहुत ही अच्छा स्विमर भी होते हैं। और दोस्तों इगुआना एक लिजार्ड स्पीसीज होने के बदले ये दोस्तों एग ले करते हैं, ठीक है दोस्तों। एग ले करके और ये हैच भी करते हैं। विदाउट फीम विदाउट मेल भी फीमेल एग ले करते हैं, मगर वो इनफर्टाइल रहता है, उनमें से बच्चे नहीं निकलते हैं। और दोस्तों इनके जो लाइफ स्पैन जो होता है वो 10 से 15 साल होता है। और मैक्सिमम जो इनके लाइफ स्पैन देखा गया है रिपोर्ट में, इनके लाइफ स्पैन तकरीबन दोस्तों 25 इयर्स तक देखे गए हैं। सेक्सुअली जब मैच्योर होते हैं तकरीबन इनको दो साल लग जाता है, ठीक है, सेक्सुअली मैच्योर होने में। अभी तो ये सिर्फ और सिर्फ तीन से चार महीना होगा इसका ईयर एज, अभी तीन चार महीना होगा, ठीक है। और ये अभी छोटा है दोस्तों, और ये अपना टेल भी अगर कट जाए तो ये ग्रो भी कर सकते हैं। दो, दोस्तों देखिए इसका जो टेल है ये भी कटा हुआ था और ये यहाँ पे देखिए यहाँ पे ग्रो कर रहा है। ये आप ब्लैक ब्लैक सा दिख रहा है ना, तो जिस तरह से छिपकली होते हैं दोस्तों, अपने टेल कटने से वो ग्रो करता है। तो इस तरह से ये कहीं पे स्ट्रेस पे या फिर कोई जानवर वगैरह अगर अटैक कर लिया तो ये अपना जो टेल होता है वो अपने आप काट लेते हैं, यानी कि वो जानवर जो है वो टेल को पकड़ ले, इनको ना पकड़े, तो इसलिए ये टेल भी काट लेते हैं उसी तरह से जिस तरह से छिपकलियाँ होते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि इनके इनको केयर हम किस तरह से कर सकते हैं और इनको हम किस तरह से पाल सकते हैं और इनका जो एनवायरनमेंट है हम इनको किस तरह से देना चाहिए और इनके जो ब्रीडिंग पर्पज़ से अगर हम रखते हैं तो किस तरह से हम रख सकते हैं, तो पूरा डिटेल्स में हम बात करेंगे दोस्तों। तो दोस्तों ये था कुछ इन्फॉर्मेशन इग्वाना के बेसिक इन्फॉर्मेशन के बारे में कि इग्वाना क्या होता है, इन, इनके डाइट क्या होता है और इनके जो कहाँ पे मिलते हैं, ये सारे बातें हम इस वीडियो में कवर किए। नेक्स्ट वीडियो में हम कवर करेंगे दोस्तों कि इनके जो केयर हैं वो किस तरह से हम कर सकते हैं और इनको जो हम इंक्लोजर कैसा देख सकते हैं और इनको खाने में क्या देख सकते हैं, पूरा ही डिटेल्स में दोस्तों हम बात करेंगे। और दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो कृपया अपने सारे दोस्त के साथ शेयर करते करें। तो दोस्तों मिलते हैं और एक नए वीडियो और एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों thank you so much, thank you for watching this video. ये देखिए मेरे ऊपर ही कंधों पे आके बैठ रहा है। ये बहुत ही अच्छा अच्छी तरह से टेम भी होते हैं दोस्तों। ये देखिए।